सुप्रेम कोट ने समलाइंगिक विवा को भले ही मान्यता नहीं दी हूँ लेकिन देश के अलग-अलग हिसों में इससे जुड़ी खबरे लगातार सामने आती रहती है ताजा मामला बिहार के सिवान से जुड़ा है जहां दो बहनों को एक दूसरे से प्रेम हो गया और दोनों ने आपस में ही शादी कर ली देखिए रिपोर्ट वैसे तो आपने कई तरह की विवाद देखे होंगे फिर वो चाहिए लैंगिक हो यह समलैंगे लेकिन बिहार की राजधानी पटना में तो एक प्रेमी जोड़े ने सुप्रीम कोट को ही चुनाती देदी यहाँ दो मौसीरी बहनों ने समलैंगे शादी करके सभी को चौखा दिया दरसल बिहार की राजधानी पटना से एक ऐसा ही मामला सामने आया जिससे सुनकर हर कोई हैरान है यहाँ दो बेहनों को एक दूसरे से प्यार हो गया जिसके बाद दोनों ने शादी करने का फैसला किया लेकिन परीजनों के डर के कारण दोनों बेहने घर से भाग गई वहीं अब दोनों ने थाने पहुच कर पोलिस से सुरक्षा की गुहार लगाई है सूत्रों से मिली जानकारे के मुताविक मामला पटना के गरदनी बाग महिला थाना का है दोनों युक्तिया सिवान की रहने वाली है और पारिवारिक रिष्टे में बहने लगती है बताया जा रहा है कि दोनों युगतियां सिवान इस्थित अपने घर से भाग कर पठना आई थी दोनों बेहनों ने बीते रविवार को पठना के महिला थाने पहुच कर पुलिस से अपनी सुरक्षा की गोहार लगाए वही पुलिस ने अब इस बात के जानकारी युगतियों के परिजनों को दी तो वे भी रविवार की रात महिला थाने पहुच गए लेकिन युवतियों ने घर जाने से साफ इंकार कर दिया और महिला धाना परिशन में ही अपने परिजनों पर उन्हीं जबरन अलग कर अपने साथ ले जाने का आरूप लगाकत हमला करने लगी इसके बाद परिजन खाली हाथ घर वापस लोट गए बता दे कि दोनों युवतियों ने आवेधन में कहा है कि वे दोनों इश्वर को साक्षी मान कर 31 ओक्टूबर से पती पत्नी की तरह रह रही हैं और पिछले तीन सालों से एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं प्यार करते हैं इस मामले पर महिला थाना की एसा आई रामनुज ने कहा कि दोनों युवतियां बालिक है और सुरक्षा की गोहार लगाने आए थी पुलस ने दोनों पेहनों को उही के फैसलों पर छोड़ दिया है